हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज बनाएँगे एक चटपटा सा नाश्ता, जिसे बनाना बेहद आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो आज मैं आपके साथ आलू बोंडा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले हम लेंगे डेढ़ कप बेसन। इसमें डालेंगे हम स्वादानुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और जीरा, रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, धनिया पाउडर और अजवाइन को हम मसल कर डाल देंगे। फिर डालेंगे हम थोड़ी सी इसमें हींग, इससे इसका स्वाद बढ़ जाता है और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। तो पानी हमें थोड़ा थोड़ा ही डालना है, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएँगे और इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे। तो देखिए बनकर तैयार है। अब हम ये आलू की बॉल्स को तैयार कर लेंगे। आलू को बॉईल करके इसमें बेसिक मसाले डालकर इसकी बॉल्स बना लेंगे। तेल को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। अब ये बैटर में आलू की बॉल्स को हम डाल देंगे। इस तरह से हम इसको कोट करेंगे। तब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है। अब ये हम फ्राई करेंगे। तो तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक एक करके बॉल्स को डाल देंगे और इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको कुक करेंगे। फिर हम इसको पलट लेंगे जिससे ये दोनों तरफ से कुक हो जाए। तो ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। अब इसे हम अच्छे से दोनों तरफ से फ्राई कर लेंगे। अब हम निकाल लेंगे इसको प्लेट में। फिर हम और बॉल्स को डाल देंगे। इन्हें भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब इसमें हम थोड़ी सी हरी मिर्च को भी फ्राई कर लेंगे। इसके साथ इसका स्वाद बहुत ही अच्छा होता है। तो ये मैंने मिर्ची भी फ्राई कर ली है।
अब हम इन बॉल्स को निकाल लेंगे। तो सारे हमने आलू बोंडा तैयार कर लिए हैं। अब निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ऊपर से हम रख देंगे तली हुई ग्रीन चिली। तो फ्रेंड्स, हमारा चटपटा सा नाश्ता बनकर तैयार है। Thank you. Mill.